मानसून के सीजन की पहली बारिश के साथ ही बारिश के सीजन की शुरुआत हो चुकी। बारिश के सीजन का जुलाई का महीना हर तरह के किसान भाइयों के लिए एक अलग ही महत्व रखता है। फिर चाहे वे परंपरागत फसलों की खेती करने वाले किसान भाइयों या फिर सब्जी वर्गीय फसलों की खेती करने वाले किसान, हर तरह के किसान भाइयों के लिए जुलाई का महीना महत्वपूर्ण रखता है, क्योंकि जुलाई के महीने में हम 20 से 25 सब्जी वर्गीय फसलों की बुआई कर सकते हैं। ये 20 से 25 सब्जी वर्गीय फसलें कौन सी है, जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार किसान भाई, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel creative Kisan में। मैं आपको इस वीडियो में 20 से 25 ऐसी फसलों की जानकारी दूंगा जिनकी बुआई आप जुलाई के महीने में कर सकते हैं और जिनकी बुआई का सही समय ही जुलाई का महीना है। मैंने इन 20 से 25 फसलों को 8 ग्रुप में डिवाइड किया है और प्रत्येक ग्रुप में मैंने दो या दो से अधिक फसलों का चुनाव किया है। हम इन फसलों की बुआई इंटरक्रॉपिंग मेथड से करेंगे। जिन किसान भाइयों को नहीं पता है कि इंटरक्रॉपिंग मेथड क्या है, वे इसे संक्षिप्त में कुछ इस तरह से समझें। जब भी हम दो या दो से अधिक फसलों की बुआई एक साथ एक ही खेत में करते हैं तो इसे इंटरक्रॉपिंग कहते हैं। इंटरक्रॉपिंग में हम फसलों का चुनाव कुछ इस तरह से करते हैं कि एक फसल हमारी दूसरे की सहायक और परस्पर मिट्टी में मौजूद पोषक तत्वों के लिए कंपटीशन ना बनाए। इंटरक्रॉपिंग मेथड क्या है यह समझने के बाद अब बिना समय नष्ट किए आते हैं हमारे पहले ग्रुप। ग्रुप ए, फूलगोभी और गेंदा। फूलगोभी और गेंदा इन दोनों की ही नर्सरी 25 से 30 दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाती है। ट्रांसप्लांटिंग के 3 महीने के बाद में इन दोनों ही फसलों की समय साइकिल कंप्लीट हो जाती है, यानी कि आप फूलगोभी और गेंदा की नर्सरी एक साथ लगा सकते हैं, एक साथ इनके पौधों का ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक ही साथ इन दोनों फसलों से उत्पादन भी ले सकते हैं और इन दोनों ही फसलों की हार्वेस्टिंग एक ही साथ कंप्लीट होती है। इसलिए हमने फूलगोभी की फसल के साथ में गेंदा की इंटरक्रॉपिंग ली। अगर इन दोनों ही फसलों की नर्सरी तैयार है तो आप जुलाई के पहले सप्ताह में इन दोनों के ही पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर और नर्सरी तैयार नहीं है तो अभी इन दोनों फसलों की नर्सरी तैयार करके जुलाई के अंतिम सप्ताह में फूलगोभी और गेंदा के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में करें। फूलगोभी की फसल के साथ गेंदे की इंटरक्रॉपिंग हम दो तरह से कर सकते हैं। पहला, क्यारियों की इन मेड़ों के ऊपर गेंदे के पौधों का ट्रांसप्लांट कर दे, आप वीडियो में देख ही सकते हैं। दूसरा, एक लाइन फूलगोभी की ले व एक लाइन गेंदे की ले और दो लाइन के बीच की दूरी हमें 1.5 फीट रखना है। फूलगोभी की जगह आप पत्ता गोभी की फसल का भी चुनाव कर सकते हैं। हमने खुद ने फूल गोभी और पत्ता गोभी की नर्सरी लगाई आज से सात दिन पहले और आप देख सकते हैं कि फूल गोभी और पत्ता गोभी के बीजों का जर्मिनेशन हो चुका है। हम खुद जुलाई के महीने में फूल गोभी और पत्ता गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में करेंगे। अगर आप फूल गोभी और पत्ता गोभी की नर्सरी का डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फूल गोभी के लिए आप सिजेंटा कंपनी सी एफ एल पंद्रह बाईस, गेंदे के लिए इंडस कंपनी की टेनिस बॉल व आप पत्ता गोभी के लिए नामधारी सीड्स की एन एस फोर्टी थ्री के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। ग्रुप बी भिंडी व धनिया। भिंडी की फसल के साथ धनिया की सफल इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। सबसे पहले आप भिंडी के बीजों की बुआई करें और भिंडी के दो बीज खाली पड़ी जगह पर आप धनिया के बीजों की बुआई करें। इस तरह से आप भिंडी की फसल के साथ धनिया की सफल इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। आप जुलाई के महीने में भिंडी व धनिया इन दोनों ही फसलों को लगा सकते हैं। हम हर साल भिंडी की फसल के साथ में धनिया की सफल इंटरक्रॉपिंग करते हैं। भिंडी के लिए आप अदवंत गोल्डन सीड्स की राधिका वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं या फिर Seminis company Seminis S V O K zero zero one के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। व धनिया के लिए आप नामधारी सुरभि या फिर आर के सीड्स का चुनाव कर सकते हैं। ग्रुप सी बेलवर्गीय फसलें। बेलवर्गीय फसलों में गिलकी, करेला, लौकी, तोरई ये चार फसलें आती हैं। आप इन चारों फसलों को एक साथ एक ही खेत में लगा सकते हैं। हमने अभी गिलकी, करेला व लौकी की फसल एक साथ लगाई है। आप जुलाई के महीने इन चारों फसलों को एक साथ लगा सकते हैं। बारिश के सीजन में बेलवर्गीय फसलों की बुआई आप मचान विधि से करें। लौकी के लिए वी एन आर हरुना, गिलकी के लिए Nirmal seeds N S G H तीन सौ इकतालीस, तोरई के लिए Nirmal seeds N R G H बाईस रजनी व करेला के लिए वी एन आर आकाश के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। ग्रुप डी खीरा व muli. बारिश के सीजन में खीरे की फसल से उत्पादन लेने के लिए आप खीरे के बीजों की बुआई जुलाई के महीने में कर सकते हैं। बारिश के सीजन में खीरे के बीजों की बुआई बेड बनाकर करें। एक बेड से दूसरे बेड के बीच की दूरी आप पाँच फीट रखें व बेड की चौड़ाई दो फीट रखें। अगर आप एक बेड के ऊपर दो लाइन लेते हैं तो दो लाइन के बीच की दूरी एक फीट रखें व एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी आप दो से ढाई फीट रखें और इन्हें आप जिगजैग तरीके से बो दें। दो बेड के बीच में खाली पड़ी जगह पर आप muli के बीजों की बुआई कर सकते हैं। इस तरह से आप खीरे की फसल के साथ में muli की सफल इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। खीरे के लिए आप सेमिनस पद्मनी, सेमिनस मालिनी, सिजेंटा ग्लोसी या फिर वियना कंपनी के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। ग्रुप ई टमाटर।
अगर आपने जून के महीने में टमाटर की नर्सरी लगाई थी तो आप जुलाई के महीने में टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और अगर आप जून के महीने में टमाटर की नर्सरी नहीं लगाई तो आप जुलाई के महीने में टमाटर की नर्सरी लगा सकते हैं। हमने खुद ने आज से तीन से चार दिन पहले टमाटर की नर्सरी लगाई और हम खुद जुलाई के महीने में टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में करेंगे। बारिश के सीजन में टमाटर की खेती अवश्य करें, क्योंकि पूरे साल में टमाटर का हमें सबसे अच्छा मंडी थोक भाव बारिश के सीजन में ही देखने को मिलता है। इसलिए आप जुलाई के महीने में टमाटर की खेती अवश्य करें। टमाटर के पौधे को ज़्यादा बारिश से बचाने के लिए आप बेड बनाकर टमाटर के पौधों का ट्रांसप्लांट करें। वह इसके साथ ही आप उस खेत का चुनाव करें जिसमें जल भराव ना हो। टमाटर के लिए आप सेमिनस की अभिलाष या फिर सिजेंटा साहो बत्तीस इक्यावन के बीजों का चुनाव कर सकते हैं। ग्रुप एफ मिर्च। जुलाई के महीने में आप मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट भी कर सकते हैं और आप मिर्च की नर्सरी भी जुलाई के महीने में लगा सकते हैं। सवाल आता है कि मिर्च के लिए हम कौन सी किस्म का चुनाव करें, तो मिर्च के मुख्यतः दो प्रकार हैं। पहला डार्क ग्रीन, जिसका टेस्ट अत्यधिक तीखा होता है और इसके पौधे की हाइट तीन से चार फीट रहती है व इसके फल की हाइट आठ से दस सेंटीमीटर रहती है। इसके कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार है: महिको नवतेज, यूएस एग्री सीड्स की एक हज़ार तीन और अदवंत गोल्डन सीड्स की ए के फोर्टी सेवन। दूसरा प्रकार है लाइट ग्रीन, इसका टेस्ट कम तीखा होता है व इसका फल की हाइट बारह से चौदह सेंटीमीटर होती है। इसके कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार है: हाईवेज कंपनी की सोनल, वी एन आर तीन सौ बत्तीस रानी, वी एन आर एक सौ नौ व सेमिनस की सितारा गोल्ड। अगर आपके एरिया में लाइट ग्रीन का अच्छा मार्केट है तो आप लाइट ग्रीन किस्म का चुनाव करें, और अगर आपके एरिया में डार्क ग्रीन का अच्छा मार्केट है तो आप डार्क ग्रीन के बीजों का चुनाव करें। यह पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपके एरिया में कौन सी मिर्च का अच्छा मार्केट। ग्रुप जी प्याज। खरीफ के सीजन में लगाई जाने वाली प्याज की नर्सरी आप मई, जून और जुलाई के महीने में तैयार कर सकते हैं। अगर प्याज की नर्सरी तैयार है तो जुलाई के महीने में आप प्याज के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर दें। आप प्याज की फसल के साथ मिर्च की सफल इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। इस पर हमने डिटेल में कई वीडियो में जानकारी दी। तो मिर्च की फसल के साथ में प्याज की सफल इंटरक्रॉपिंग करने के लिए आप मिर्च के दो बेड के बीच खाली पड़ी जगह पर प्याज के पौधों का ट्रांसप्लांट कर दें। वह प्याज के एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी बीस इंच रखें व एक लाइन से दूसरे लाइन के बीच की दूरी भी बीस इंच रखें। इस तरह से आप मिर्च की फसल के साथ में प्याज की सफल इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। इसके साथ ही आप मिर्च की जगह टमाटर की फसल की भी प्याज की फसल के साथ में इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। मेथी, पालक और धनिया। बारिश के सीजन में लगाई गई मेथी की फसल से हमें हार्वेस्टिंग 30 से 35 दिन के बाद में देखने को मिलती है। वह धनिया व पालक की फसल से 40 से 45 दिन के बाद में हमें पहली हार्वेस्टिंग देखने को मिलती है। धनिया व पालक की फसल से हम मल्टीपल हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। धनिया की फसल से मिनिमम दो कटाई और पालक की फसल से मिनिमम तीन कटाई ले सकते हैं। इन तीनों ही फसलों में हमारी लागत एकदम कम आती है और हमें इन तीनों ही फसलों का भाव बारिश के सीजन में अच्छा देखने को मिलता है। इसलिए आप जुलाई के महीने में मेथी, पालक व धनिया के बीजों की बुआई भी कर सकते हैं। इन सभी फसलों के अलावा आप सोयाबीन, मूंग, उड़द, ज्वार और भी अन्य कई हमारी परंपरागत फसलों की बुआई कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने आप 20 से 25 ऐसी सब्जी वर्गीय फसलों की जानकारी दी है जिनकी बुआई आप जुलाई के महीने में कर सकते हैं। तो यह वीडियो में दी गई जानकारी आप किसी भी तरह से उपयोगी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।